हेलो एवरीवन, अगर आप AKTU से अपनी बीटेक कर रहे हैं, आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम आ गए हैं और अगर अभी तक आप बिल्कुल भी नहीं पढ़े हो ना या बहुत कम पढ़े हो, तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी आप अपनाओ कि एक दिन दो दिन पढ़ के, मतलब जो भी अब आपके पास टाइम है, एक दिन में दो दिन में उतना पढ़ के आप पास हो जाओ अच्छे मार्क्स से। ये बात कर रहा हूँ मैं AKTU के लिए, ठीक है। तो अगर आप AKTU से बीटेक कर रहे हो और आप ऑड सेमेस्टर के एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो अगर आप थर्ड सेमेस्टर में हैं, फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, फिफ्थ में हैं, सेवेंथ में हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। इस वीडियो में सबसे बड़ी बात तो मैं ये बताऊंगा कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, क्योंकि देखो सिलेबस काफ़ी होता है पूरा। अगर मैं नोट्स की बात करूँ तो किसी किसी सब्जेक्ट की तो दो दो कॉपी में नोट्स भर जाते हैं। तो अगर आपके पास नोट्स काफ़ी हैं और आपके पास ऑप्शन भी काफ़ी होते हैं, बुक से पढ़ूँगा, क्वांटम से पढ़ूँगा, नोट्स से पढ़ूँगा, किस से पढ़ूँ, साथ में कौन कौन से क्वेश्चन करूँ, क्योंकि अब मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं पूरी कॉपी पूरे नोट्स को पढ़ सकूँ, पूरा क्वांटम पढ़ सकूँ, इतना वक्त नहीं है मेरे पास। और न्यूमेरिकल की बात करूँ, न्यूमेरिकल कितनी सॉल्व करूँ यार, तो ये सारी प्रॉब्लम आज इस वीडियो के अंदर आपका क्लियर होने वाला है। साथ ही में मैं ये भी बताऊंगा कि एग्ज़ाम के टाइम कौन सी मिस्टेक आपको नहीं करनी है जब आप एग्ज़ाम दे रहे हो। आपको पेपर में पास लायक भी नहीं आता ना, सपोज करो आपको पेपर में उतना नहीं आता कि आप पास हो जाओ, तो पेपर को किस तरह से अटेम्प्ट करके आना है आपको जिससे आप पास हो जाओ, ये मैं वीडियो के एंड में बता रहा हूँ। वीडियो को एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल मत करना, ये वीडियो बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। अच्छा, ये सब चीज़ें मुझे कैसे पता हैं? देखो, मैंने AKTU से अपनी बीटेक कंप्लीट की है लास्ट ईयर he with more than eight eighty percent, मतलब एटी परसेंट से भी ज़्यादा है मेरी बीटेक के अंदर, सभी सेमेस्टर के अंदर। लास्ट सेमेस्टर में तो nine point six C G P A के समथिंग है। तो भाई इतना मैंने स्कोर कैसे किया, वही स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, क्योंकि देखो पढ़ता पूरे सेमेस्टर कोई नहीं है और एंड में ही पढ़ रहे होते हैं सब। तो चलिए देखो वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अच्छा भाई, वीडियो में आगे बढ़े मैं आपको अनअकैडमी के बारे में बताना चाहूँगा। अनअकैडमी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर इंडिया के बेस्ट एजुकेटर आपको पढ़ा रहे होते हैं। अगर आप GATE exam 23, 24 को टारगेट करना चाहते हो तो आप अनअकैडमी से जाके बैच परचेज कर सकते हैं, Subscription ले सकते हैं और यहाँ से पढ़ सकते हैं। भाई अभी 22 का रिजल्ट आया है एक दो दिन पहले। यहाँ पर जो सिविल इंजीनियरिंग में ऑल इंडिया रैंक जिस स्टूडेंट की आई है वो अनअकैडमी से ही पढ़े हैं। साथ ही में जो सी एस I T में ऑल इंडिया रैंक बनी है वो भी अनअकैडमी के ही लर्नर हैं। और यहाँ पर electrical all India rank electrical के लर्नर, सी एस I T में ऑल इंडिया रैंक 4 और अनअकैडमी के लर्नर, ठीक है। इलेक्ट्रिकल ऑल इंडिया रैंक 6 बनी है और यहाँ पर सिविल ऑल इंडिया रैंक, मतलब ये जो टॉप 10 में जो रैंक रही है वो अनअकैडमी से ही रही हैं। तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट रहा है। देखो किसी भी कोचिंग में एडमिशन लेने से पहले या हम किसी भी क्लास को परचेज करने से पहले ये देखते हैं कि इनका रिजल्ट कैसा है, तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा है। देखो ऑल इंडिया रैंक, चाहे आप सीएस की बात कर लो, सिविल की बात कर लो, चाहे इलेक्ट्रिकल की बात कर लो, सभी के अनअकैडमी से जो पढ़े हुए स्टूडेंट्स हैं उन्हीं की यहाँ पर रहे हैं। और भाई यहाँ पर मैं एक बात बता दूँ, अगर आप 23 24 के लिए Scholarship Test होगा, मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप इनरोल कर लेना। अगर वहाँ पर आपके अच्छे नंबर आते हैं तो आपको 100% स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। हंड्रेड पर साथ ही में GATE और ईएससी के लिए अगर आप बैच पर का Subscription लेना चाहते हैं तो जल्दी ले लेना, फिर प्राइस हाइक हो जाएंगे। अभी यहाँ पर देखो ये करंट प्राइस है, आप देख लेना, और ये यहाँ पर प्राइस हाइक होने के बाद है। और देखो अगर आप खरीदोगे एक तो आपको इस प्राइस में मिलेगा, और साथ ही में अगर आप DK10 कोड लगा दोगे ना तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये ध्यान रखना, DK10 कोड लगा देना। और भाई GATE और ESE एस्पिरेंट्स के लिए कुछ अच्छा आने वाला है अनअकैडमी के ऊपर, तो आप अनअकैडमी से कनेक्टेड रहिए, जिससे कि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। और यहाँ पर साथ ही में भाई टारगेट बैच है आपका मैकेनिकल वालों के लिए, जो कि आपका 23 मार्च से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो आप इसमें इनरोल कर सकते हैं जल्दी से जल्दी, अगर इनरोल कर लेना अगर आपको GATE एग्जाम की तैयारी करनी है। सिविल वालों के लिए है यहाँ पर भाई। और यहाँ पर मैं नेक्स्ट बात करूँ आपका इलेक्ट्रिकल वालों के लिए भी, और देखो ये बाईलिंगुअल रहने वाला है। और अगर आपको कोई भी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन चाहिए बैच के बारे में तो आप इस नंबर पर कॉल करके डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं। CSIT वालों के लिए भी बाईलिंगुअल रहने वाला है, और यहाँ पर ECE ब्रांच वालों के लिए भी बाईलिंगुअल रहने वाला है, और यहाँ पर केमिकल ब्रांच वालों के लिए भी बाईलिंगुअल रहने वाला है। तो भाई ये कुछ बैचेस हैं अनअकैडमी पर जो कि 23 मार्च से शुरू हो रहे हैं। अगर आप Subscription लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कोड DK10 लगा देना, सभी के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए, तो यहाँ पर सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात तो ये है, पहली जो सबसे इम्पोर्टेंट बात कि भाई पढ़ना कहाँ से है। देखो आपके पास ऑप्शन है, जैसा कि मैंने शुरू में डिस्कस किया था, आपके पास ऑप्शन है, आप नोट से पढ़ोगे, बुक से पढ़ोगे, या आप क्वांटम से पढ़ोगे। क्वांटम अभी मैं आगे बात करूँगा क्वांटम के बारे में बहुत अच्छे से, क्योंकि यहाँ पर जो हमें पढ़ना है ना वो ना नोट से पढ़ना है, ना हमें बुक से पढ़ना है, ना हमें आपका क्वांटम से पढ़ना है। मतलब कि बुक से नहीं पढ़ना, नोट से नहीं पढ़ना, क्वांटम से पढ़ना है। अभी नोट्स हैं आपके पास तो नोट्स से आपको वो पढ़ना है, जैसे क्वांटम से आप कोई क्वेश्चन पढ़ रहे हो और वो समझ में नहीं आ रहा है आपको, तो वो आप क्वांटम नोट से पढ़ सकते हैं। नोट से क्यों नहीं पढ़ना? क्योंकि चलो बुक्स तो आप समझ गए कि भैया आप बुक्स के इसलिए नहीं कह रहे कि बुक्स आप कवर नहीं कर पाओगे, लेकिन यार नोट से क्यों नहीं पढ़ें आपको, आप हमें ये बता दो। देखो नोट से ना पढ़ने का रीज़न मैं बताता हूँ। जो टीचर होता है ना वो अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपका नोट्स करवाता है, मतलब कि AKTU के सिलेबस को वो शुरुआत में डाउनलोड कर लेते हैं कि इस बार का सिलेबस क्या रहने वाला है, उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ाया जाता है। लेकिन आप एक चीज़ हमेशा याद रखो कि क्वांटम में जो पढ़ाया, क्वांटम में जो क्वेश्चन होते हैं ना, क्वांटम में वो क्वेश्चन होते हैं जो मोस्ट रिपीटिव होते हैं, जो पेपर में आ चुके होते हैं। और टीचर क्या है, पूरा सिलेबस कंप्लीट करा रहा होता है। तो पूरा सिलेबस कंप्लीट करने से बेटर ये है कि जो AKTU के पेपर में आ गए हैं उन क्वेश्चंस को पढ़ें, क्योंकि AKTU हमेशा एक चीज़ ध्यान में रखता है कि प्रीवियस ईयर, अभी तक आपने अगर प्रीवियस ईयर कर लिए ना पाँच छः साल के, तो आप कभी भी पेपर में फेल नहीं हो सकते। मतलब अगर सत्तर मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है तो सिक्सटी मार्क्स आप डेफिनेटली लेके आ सकते हो सिर्फ क्वांटम की हेल्प से। अब अगर आपके पास नोट्स हैं तो नोट्स आपकी पता है कहाँ हेल्प करेंगे, नोट्स आपकी हेल्प करेंगे। सपोज आप क्वांटम से कुछ पढ़ रहे हो और क्वांटम में आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा, कोई क्वेश्चन ऐसा है जो आपको क्वांटम में समझ में नहीं आ रहा, तो वहाँ पर वो टॉपिक आप अपना नोट से कर लेना, लेकिन एटलीस्ट क्वांटम से आपको ये पता चल जाएगा कि पढ़ना क्या है। अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन है, मैं आपको क्वांटम भी दिखाऊंगा, ये भी बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं, कौन कौन से क्वेश्चन नहीं करने एट द लास्ट मोमेंट, क्योंकि एक दिन दो दिन में आप कुछ ज़्यादा नहीं कर सकते हो। मैं ये लास्ट डे की स्ट्रेटजी बता रहा हूँ, ऐसे नहीं कि मैं दस दिन पहले की बता रहा हूँ। दस दिन है आपके पास तो और डीपली जाओ, लेकिन अगर आपके पास एक ही दिन है, एक ही रात है, एक दिन है, दो दिन है, उसके लिए ये सारी चीज़ें बताऊंगा। साथ ही मैं कॉपी कैसे लिख के आनी है वो चलो हम एंड में डिस्कस करेंगे। पहले मैं यहाँ पर आपको क्वांटम दिखा देता हूँ। देखो ये मैंने ये क्वांटम का पेज ले रखा है। सबसे पहले मैंने एक थ्योरेटिकल का लिया है जो सिर्फ थ्योरेटिकल आता है। थ्योरेटिकल में देखो अब आपके पास, आई होप आपको पूरा दिख जाएगा ये, ठीक है। आपके पास अब क्या है, पूरा टाइम तो है नहीं कि आप पूरा क्वांटम पढ़ो, आपको पूरा क्वांटम पढ़ने का भी टाइम नहीं है क्योंकि एक दिन बचा हुआ है। तो उसमें क्या करना है, जैसे एक यूनिट यूनिट होती है ना, पांच यूनिट होती है क्वांटम के अंदर, तो आपको क्या करना है, यूनिट के एंड में जाना है। और जब आप यूनिट के एंड में जाओगे ना, बिल्कुल एंड में, तो वहाँ पर आपको कुछ इस तरह का सेक्शन दिख जाएगा, very important question, following question are very important, these questions may be asked in your sessionals as well as university exams. मतलब यहाँ पर ये एक यूनिट के कम से कम आपको कितने क्वेश्चन हैं, सिक्स क्वेश्चन है। आपको कुछ नहीं करना, आंख बंद करके इन क्वेश्चंस को पढ़ लेना है, ठीक है। ये छः क्वेश्चन, अब देखो एक यूनिट से छः क्वेश्चन, किसी यूनिट से सात भी हो सकते हैं, किसी से आठ भी हो सकते हैं। चलो मैं सात क्वेश्चन मान लेता हूँ कि एक यूनिट से अगर आपको सात क्वेश्चन पढ़ने हैं और आपकी पाँच यूनिट होती हैं तो सात पंजे पैंतीस, थर्टी फाइव क्वेश्चन एक रात में आप नहीं पढ़ सकते क्या? बिल्कुल पढ़ सकते हो, इसीलिए आप इंजीनियर हो भाई। आप एक रात के अंदर भी थर्टी फाइव क्वेश्चन अटैम्प्ट कर सकते हो। इंस्टेड अगर वो थोड़ा सा न्यूमेरिकल पोर्शन वाला नहीं है, अभी न्यूमेरिकल वाला भी बताऊंगा, मैंने आगे न्यूमेरिकल वाला भी ले रखा है, वो कैसे टैकल करना है वो भी बताऊंगा। लेकिन सिंपल से ये ध्यान रखो, सिर्फ ये क्वेश्चन पढ़ो, लास्ट में जाओ और ये क्वेश्चन देखो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि ठीक है ये क्वेश्चन 3.1 पेज 3.1 है, ये 3.9 है, ये सिर्फ क्वेश्चन वो हैं जो डिफरेंट टाइम रिपीट्स हुए हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास एक दिन है, एक रात है, तो ये क्वेश्चन पढ़ने हैं जो एंड में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे होते हैं, और आपको कुछ नहीं पढ़ना है इसके अलावा।
हाँ, एक चीज़ और पढ़नी होती है, आप बिल्कुल क्वांटम के एंड में जाओगे ना तो वहाँ पर हर चैप्टर के हर यूनिट के टू मार्क्स क्वेश्चन होते हैं, छोटे छोटे दो तीन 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 लाइन के, तो उन्हें और पढ़ जाना। अच्छा, ये तो हो गए हमारे थ्योरेटिकल। मैंने ये एक सोशियोलॉजी सब्जेक्ट था मेरे पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, मैंने उसका स्क्रीनशॉट लिया है, उसका फ़ोटो लिया है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक न्यूमेरिकल सब्जेक्ट का भी दिखा देता हूँ कि अगर कोई न्यूमेरिकल सब्जेक्ट और थ्योरेटिकल सब्जेक्ट कैसा है, उसे कैसे टैकल करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो सब्जेक्ट है ना आपका, ये ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग करके एक सब्जेक्ट था मेरे पास भाई, उसका है। अब देखो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है आपका, पहला क्वेश्चन तो है write general configuration of an automobile. तो मतलब इसमें तो आपको कॉन्फ़िगरेशन कराई कराई जाएगी, मतलब बतानी है ऑटोमोबाइल की, तो ये तो आपका थ्योरेटिकल है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन भी आपका थ्योरेटिकल है, लेकिन तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर आपका न्यूमेरिकल है, चौथा क्वेश्चन थ्योरेटिकल, पांचवा क्वेश्चन थ्योरेटिकल, और आपका यहाँ पर सिक्स जो सेवन्थ क्वेश्चन है ये आपका न्यूमेरिकल, मतलब दो न्यूमेरिकल है। मतलब इसमें से हो सकता है कि आपसे एक न्यूमेरिकल पेपर में पूछ लिया जाएगा, क्योंकि दो न्यूमेरिकल ऑलरेडी इस चैप्टर से पूछे जा चुके हैं। तो आपको न्यूमेरिकल सारे नहीं करने, क्योंकि टीचर तो सारे न्यूमेरिकल कराते हैं। आपको क्या करना है, इन टॉपिक पे, जैसे ये टॉपिक, जिस टॉपिक से ये न्यूमेरिकल पूछा गया है, आपको वो देखना है कि ये ये किस टॉपिक से न्यूमेरिकल आपका पूछा गया है, और जिस टॉपिक से ये न्यूमेरिकल पूछा गया है ना, सिर्फ आपको वो न्यूमेरिकल पे ध्यान देना है। सिर्फ इस न्यूमेरिकल पे आपको इस टॉपिक के न्यूमेरिकल पे ध्यान देना है। सबसे पहले तो इसका सॉल्यूशन खुद करो, मतलब कि क्वांटम में देख के करो, और ये देखो कि इसमें फार्मूला कौन सा यूज हो रहा है, और इसमें यूनिट अगर कोई कन्वर्जन है, दो तीन चीज़ों के याद रखो, फार्मूला कैसे पुट करना है, यूनिट को कैसे कन्वर्ट करना है, ये ध्यान रखो। आप बहुत अच्छा करके आओगे। इन मतलब जैसे ये दो टॉपिक से पूछे गए होंगे ना, जैसे कि यहाँ पर अगर मैं इस न्यूमेरिकल को पढ़ूँ, चलो न्यूमेरिकल आपके मतलब का है नहीं इसलिए मैं पढ़ना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि इस न्यूमेरिकल में जो पूछा है उस चीज़ को निकालने के लिए कौन सा फॉर्मूला यूज होते हैं, यूनिट कन्वर्जन क्या होता है, बस वो ध्यान रखना है। और इन टॉपिक पे एक तो ये न्यूमेरिकल लगा लो, और आपके नोट्स में कोई न्यूमेरिकल हो एक न्यूमेरिकल वहाँ से लगा लो, और अगर यहाँ से कोई न्यूमेरिकल बनेगा तो आप डेफिनेटली कर लोगे, बस रटना मत, क्योंकि रटोगे तो देखो वैल्यू तो वो वहाँ पर नहीं आएंगी वो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर जो वैल्यू दे रखी है वो वैल्यू नहीं आएंगी, वहाँ वैल्यू कुछ और आएंगी। तो फार्मूला और यूनिट को कैसे कन्वर्ट करना है, किलो वाट दिया है तो वाट में कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है, पावर दिया है तो उसको न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट करना है, ये सारी चीज़ें ध्यान रखना कि कैसे कर रहे हैं क्वेश्चन के अंदर, तो वहाँ पर आप अच्छे से कर ले जाओगे। ऐसे ही इस न्यूमेरिकल के साथ करना है आपके, और ऐसे ही इस न्यूमेरिकल, अब आप किसी भी सेमेस्टर के अंदर हैं उसको इस हिसाब से आप न्यूमेरिकल को टैकल कर लेना, ठीक है। आ, बस अच्छे दिमाग से करना, बस ये देखना कि कैसे आपको आ, कौन सा फार्मूला यूज हो रहा है और न्यूमेरिकल करके जाना। अच्छा, ये दो तीन चीज़ हो गई आपकी, आ, आपको कैसे ये सारी चीज़ें करनी है। मैंने यहाँ पर न्यूमेरिकल का बता दिया और ये बता दिया कि आपको कैसे पढ़ना है। अभी देखो थ्योरेटिकल के साथ हमारे एक दिक्कत और आती है। थ्योरेटिकल के साथ हमारे साथ क्या दिक्कत आती है भाई कि हमारा ना आ, समझ में नहीं आ रही होती है। तो आप क्या करो, देखो मोबाइल में ना एक गूगल होता है उसमें ट्रांसलेटर होता है, तो उसमें क्या होता है कि आपको फ़ोटो खींचोगे ना, वो इंग्लिश में लिखा हुआ है तो वो हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। फ़ोटो आपको लिखना नहीं है, सिर्फ फ़ोटो खींचना है। तो अगर कोई क्वेश्चन आपको इंग्लिश में समझ में नहीं आता, जैसे कि ये पूरा मेरा जो ऊपर था सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट, ये पूरा थ्योरेटिकल था। अब हो सकता है यार थ्योरेटिकल में इंग्लिश ऐसी होती है कि हमारी समझ में नहीं आती है, तो वो आप वहाँ से वैसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। रीडिंग करिए, एक बार पूरे क्वांटम को रीड कर लो, फिर उसके बाद दोबारा रीड कर लो, समझ में आ जाएगा। जितनी बार रीडिंग करोगे उतनी बार आपको समझ में आ ज़्यादा ही आएगा। पहली बार कम आएगा, थोड़ी दूसरी बार करोगे, तीन बार रीडिंग कर लोगे आप अच्छे से पेपर में लिखाओगे। अगर आपकी थोड़ी सी इंग्लिश सही है और आप अच्छे से लिख, मतलब थोड़ा सा आप क्रिएटिव हो तो आराम से लिखाओगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखना, अगर पेपर में कोई क्वेश्चन ना आए, जैसे कि मैं बता रहा था कि एंड में आपको कुछ बताऊंगा, तो एक चीज़ ध्यान रखना कि अगर आपको पेपर में कुछ ना आए ना तो पेपर को छोड़ के मत आना, मतलब वो क्वेश्चन छोड़ के मत आना। आपको क्वेश्चन ना सारे अटैम्प्ट करना, मैंने कई वीडियो में वैसे ये बात बता दी है, क्वेश्चन आप सारे अटैम्प्ट करना। साथ ही में अब आप बोलोगे चलो थ्योरेटिकल है उसमें तो मैं कुछ बना के लिख भी दूंगा, लेकिन भैया एक बात बताओ, अगर न्यूमेरिकल आ गया मुझसे नहीं आया तो कैसे करूँगा? अब देखो उसका सॉल्यूशन मैं बताता हूँ। आपको क्या करना है, जैसे आपने सपोज करो आपके पास यही सब्जेक्ट है, आपने यही न्यूमेरिकल किया, अब आपको देख लिया कि आपने इसमें कौन कौन से फॉर्मूले यूज करने हैं, ये सारी चीज़ें, लेकिन इस टॉपिक पर न्यूमेरिकल आया ही नहीं। हो सकता है ऐसा, ठीक है, मैं डेफिनेटली बोल रहा हूँ कि हो सकता है ऐसा, ज़रूरी नहीं है हो, और मे बी चांसेस रहते हैं कि जो टॉपिक पर न्यूमेरिकल आ गए हैं उन्हीं टॉपिक पर दिया जाता है, लेकिन अगर एक परसेंट आ भी जाता है तो उस सॉल्यूशन में क्या करना है, आपने इसके फॉर्मूले तो पढ़े हैं ना, पहले तो इसका यहाँ पर देखो ये डाटा कितना दिया है, स्पीड दी है व्हीकल की स्पीड, यहाँ पर एफिशिएंसी दी है आपकी, यहाँ पर आर की वैल्यू दी है, रेजिस्टेंस की वैल्यू दी है, ठीक है, सबकी वैल्यू दी हुई है, यहाँ पर आपके वेट की वैल्यू दी है, मतलब ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ये क्वेश्चन अगर आप उतारना चाहते हैं नहीं उतारो, बस वहाँ पर सेक्शन डाल दो कि वो किस सेक्शन से क्वेश्चन है और कौन सा क्वेश्चन है, ये डाल के ब्लू पेन से लिखो गिवन डाटा, और ये बहुत अच्छे से वहाँ गिवन डाटा में लिखो, नीचे ये सारी वैल्यू पुट करो। और अब ये अब जो आपने फार्मूला याद किया वो फार्मूला लिखो, और वहाँ पर कोई भी किसी की वैल्यू लगा दो, एम की वैल्यू नहीं दी है, एम की वैल्यू कुछ भी मतलब जो इसमें दी है वो लगा दो। तो इस तरह से आपको कोई भी एक आंसर ला के रख देना है, मतलब आपको एक डेढ़ पेज में कर देना है कि जैसे आपको ये क्वेश्चन आता है और आपको एक फाइनल आंसर लिख के वहाँ पे लिख देना है आंसर। तो देखो ये, और हाँ ये ये ध्यान रखना कि जो क्वेश्चन आपको इस तरह से करना है ना वो बिल्कुल एंड में करना है, जब आपको जब आप जितना आता है वो कर चुके हो उसके बाद करना है इस टाइप के क्वेश्चन, शुरुआत में करने मत लग जाना, इस बात का ध्यान रखना। तो आप क्या करें, आप ऐसा करोगे ना तो वहाँ पर दो चांसेस हैं, या तो एग्जामिनर आपकी बिल्कुल बहुत अच्छे से कॉपी चेक करेगा तो वो क्वेश्चन काट देगा। लेकिन 99.99% मैं क्या बोल रहा हूँ, 99.99% आपकी कॉपी ना अच्छे से चेक नहीं होती शुरू के 2-3 क्वेश्चन को छोड़ के। तो हंड्रेड पर मतलब 99.99% चांसेस हैं कि वो क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वो बंदा आंसर चेक करेगा, अब कहेगा यार आंसर तो ये एक्यूरेट नहीं आ रहा है, तो वो क्या करेगा, 5-7 नंबर का क्वेश्चन है 5 नंबर दे देगा, 4 नंबर दे देगा, इस टाइप से वो कर लेगा, ठीक है। तो आई होप ये आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि वहाँ पर क्वेश्चन को किस तरह से अटैम्प्ट करना है। यही स्ट्रेटजी अपनाना, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के मत आना और टाइम मैनेजमेंट ज़रूर कर लेना। टाइम मैनेजमेंट की बात करूँ तो आपको टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, जैसे कि अगर आपके कितने क्वेश्चन आते हैं, जितने भी आपके क्वेश्चन आते हैं ना, उसमें आपको क्या करना है, एक मिनट मैं आपको टाइम मैनेजमेंट भी बता देता हूँ कि कैसे करना होता है। टाइम मैनेजमेंट में आपको क्या करना है मेरे भाई, कि जैसे आपके 10 क्वेश्चन है सपोज, आपको 3 घंटे का टाइम है, 180 मिनट है, तो एक क्वेश्चन के लिए डिवाइड कर लो 18 मिनट, एक क्वेश्चन पे 18 मिनट से ज़्यादा दो ही मत। उससे क्या होगा कि एट द एंड आपके पास कुछ ना कुछ तो टाइम बचेगा। आप बल्कि ये करो कि आपको एक क्वेश्चन 16 मिनट के अंदर बच करना है, तो इनडायरेक्टली आप एट द एंड 2 मिनट एक क्वेश्चन पे बचाओगे तो दस नम-, दस मिनट, 10 क्वेश्चन पे आप 20 मिनट बचा लोगे। 20 मिनट में फिर देख लो कि आपने, आ, थोड़ा सा उसे सजा लो कॉपी को, अगर आप पूरा अटैम्प्ट कर चुके हो तो सजा लो, मतलब आंसर्स को ऐसे ब्रैकेट में कर दो, स्केल से करना, हाथ से मत करना, और थोड़ा, अ, गिवन डाटा वगैरह अच्छे से लिख दो, और एक बार देख लो कि आपने सेक्शन सही डाले हैं, क्वेश्चन सही डाले हैं, ये सारी चीज़ें देख लो। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो चलो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में।